नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे कि ज़मीन की रजिस्ट्री कराते समय आपको तीन बातों का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। देखिए क्या है कि आज आज की जनरेशन में सबसे ज़्यादा प्रॉपर्टी महँगी है, तो सबसे ज़्यादा जो फ्रॉड हो रहा है वो प्रॉपर्टी से ही रिलेटेड, जो भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड है उनमें सबसे ज़्यादा फ्रॉड धांधली हो रही है। देखिए, जो जितना बड़ा शहर है, जितना महँगा शहर है, उतनी ही वहाँ पे प्रॉपर्टी का अधिक फ्रॉड हो रहा है। तो आपको रजिस्ट्री कराते समय तीन बातों का बहुत ही ज़रूरी ध्यान रखना है। मैं अगले वीडियो में बता चुका हूँ कुछ टॉपिक, लेकिन कुछ बातें मैंने अब नहीं बता पाई थी, वो मैं इस टॉपिक में बता रहा हूँ। दोस्तों, इससे पहले प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें, इससे आपको अच्छी जानकारी मिलेगी, और बेल आइकन दबा दें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। दोस्तों, आते अपने टॉपिक पर। देखिए, सबसे फर्स्ट पॉइंट पर बात करेंगे कि आप कोई प्लॉट या कोई ज़मीन खरीदने की सोच रहे हैं तो आप सबसे पहले ये देखिए जिससे आप प्रॉपर्टी डीलिंग की बात कर रहे हैं, जो आपको ज़मीन बेचने की बात कर रहा है वो वास्तविक मालिक है कैसे, किस प्रकार का। देखिए क्या होता है, एक जो प्लॉट विक्रेता होता है, जो भी आपको प्लॉट या ज़मीन बेच रहा है, या तो वह वास्तविक मालिक होना चाहिए या पावर ऑफ अटॉर्नी होना चाहिए। देखिए, पावर ऑफ अटॉर्नी पर मैंने पूरा वीडियो बना दिया है और फिर मैं आपको शॉर्ट में बता दूं, पावर ऑफ अटॉर्नी का मतलब ये होता है कि भाई उसको बे-, ज़मीन बेचने के, वो ज़मीन बेचने के सारे अधिकार होते हैं। अगर वो वास्तविक मालिक है या पावर ऑफ अटॉर्नी है तो आप डॉक्यूमेंट्स देख सकते हैं कि भाई आप हमें डॉक्यूमेंट्स तो दिखा दीजिए, क्या आप वास्तविक मालिक हैं या नहीं है, कि फिजूल में आपको आपने उन लोगों से सेटिंग करके हमें ठगना चाहते हैं। तो आप ये चीज़ जान लें और सही रहेगा अगर आप ये चीज़ जान लें कि जो, जो विक्रेता है वो वास्तविक मालिक है, मालिक है या पावर ऑफ अटॉर्नी है, क्या है, प्रॉपर्टी डीलर है तो किस प्रकार का है। तो दोस्तों, दूसरे टॉपिक में बात करेंगे प्रॉपर्टी की जांच। देखिए, ये जो चीज़ है वो सबसे महत्वपूर्ण है कि आप जो प्लॉट ले रहे हैं वो उसकी जांच कर लेना ज़रूरी है। अब जांच भाई कैसे करेंगे आप, तो आप उस पर ये देख लें कि भाई इस पर किसी भी प्रकार का केस तो नहीं है, किसी भी प्रकार की कोई स्टे तो नहीं है। आप पड़ोस में जाके पता कर सकते हैं, जो भी पड़ोस में लोग हैं या जिनकी भी प्रॉपर्टी वहाँ पे डली है वो आपको बता सकते हैं, ये जानकारी दे सकते हैं। ये जानकारी बहुत ले, बहुत ही ज़रूरी जानकारी है। और दूसरी बात, इस, इस जो प्रॉपर्टी है इस पर कोई लोन ना हो या कोई विवाद उत्पन्न ना हो। इसके लिए आप, मैं आपको एक बता दूं, आप एक काम कर सकते हैं, जैसे ही आप जो भी प्रॉपर्टी डीलर है उसको, जैसे मान लीजिए आपने एक बट्टा दो, मान लीजिए आधा पैसा दे दिया, तो उसके बाद अपना थोड़ा बहुत कब्जा रख सकते हैं, अगर वो सहमति दे रख सकते हैं। क्योंकि अगर मान लीजिए आपने पहले कब्जा कर लिया है तो अगर उस पर विवाद होगा तो आपको तुरंत पता चल जाएगा। और जो तीसरी सबसे जो मेन पॉइंट है जो वो है भाई आप जो भी पेमेंट करते हैं वो कैश में ना करें। अगर कैश में आपको पेमेंट नहीं करना है, आप जो भी पेमेंट करने कर रहे हैं वो आप चेक द्वारा करें। देखिए वो बात अलग है कि मान लीजिए आप करोड़ों की प्रॉपर्टी ले रहे हैं, आपका पैसा सही नहीं है, मान लीजिए आपने टैक्स नहीं दिया, टैक्स से बचने के चक्कर में दे रहे हैं, तो इसका मैं नहीं कह सकता हूँ। लेकिन यदि आप आम आदमी हैं और मान लीजिए आपकी जो भी रकम है वो सही है, तो आप अपनी जो भी वो राशि दे रहे हैं, जो भी उसकी ज़मीन की कीमत दे रहे हैं, वो आप चेक द्वारा दें। ये काम भी आपको बहुत ही ज़रूरी है। और दूसरों दोस्तों मैं एक एक बात और बता दूं, जैसे मान लीजिए जब भी आप रजिस्ट्री कराते हैं, जैसे कई बार क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप किसी जेंट लेडीज़ के नाम करा रहे हैं, उसके नाम कम लिखाई लगती है, ज़मीन की रजिस्ट्री का जो भी खर्चा आता है कम आता है और जेंट्स के नाम अधिक खर्चा आता है। और दूसरी ध्यान आपको ये देना है, रजिस्ट्री करवाने से पहले आपको जिसके नाम रजिस्ट्री करा रहे हैं उसकी आईडी ज़रूर तैयार कर लें, और दो गवाह और दो गवाहों की आईडी। दोस्तों मेरी जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों कोई क्वेश्चन आपको जैसे आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए, मैं आपको क्वेश्चन का ज़रूर आंसर दूंगा। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।